Welcome our YouTube channel Gs with ashu. दोस्तों, बिहार एसआई मेंस के लिए आज सेट नंबर नाइन लगाते हैं, जो मार्क्समैन की सेट प्रैक्टिस से ली गई है। इसमें सारे प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण दिए गए हैं, जो आपके एग्जाम में आने की संभावना सबसे अधिक है। जो लोग C D P O, B P S C P T की तैयारी कर रहे हैं तो वो लोग भी सेट लगा सकते हैं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, पाल वंश का संस्थापक कौन था? तो दोस्तों पाल वंश का संस्थापक था गोपाल। ऑप्शन सी हो जाएगा सही। पाल वंश का संस्थापक गोपाल था। पाल वंश जो कि एक क्षत्रिय वंश था। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह लखनऊ में किसके नेतृत्व में आगे बढ़ा था? तो दोस्तों अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह लखनऊ में बेगम ऑफ अवध के नेतृत्व में आगे बढ़ा था। लखनऊ में विद्रोह का प्रारंभ चार जून अठारह सौ सत्तावन को हुआ था और विद्रोह का नेतृत्व बेगम हजरत महल ने किया था। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, अलाउद्दीन खिलजी के निम्न सेना अध्यक्षों में कौन सा तुगलक वंश का प्रथम सुल्तान बना? तो दोस्तों तुगलक वंश का प्रथम सुल्तान बना गाजी मलिक। अलाउद्दीन ने सेनापतियों में गयासुद्दीन तुगलक या गाजी मलिक तुगलक वंश का प्रथम शासक था। उसने तुगलक वंश की स्थापना की थी। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, महापरिनिर्वाण मंदिर कहाँ अवस्थित है? तो दोस्तों महापरिनिर्वाण मंदिर अवस्थित है कुशीनगर में। महापरिनिर्वाण मंदिर उत्तर प्रदेश के कुशीनगर जिले में स्थित है। मंदिर में स्थापित भगवान बुद्ध की मूर्ति अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी में उत्खनन के द्वारा प्राप्त की गई थी। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, संस्कारों की कुल संख्या कितनी है? तो दोस्तों संस्कारों की कुल संख्या है सोलह। ऑप्शन डी हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारतवर्ष में ब्रिटिश साम्राज्य का संस्थापक कौन था? तो दोस्तों भारतवर्ष में ब्रिटिश साम्राज्य का संस्थापक था लॉर्ड क्लाइव। ऑप्शन सी हो जाएगा सही।
अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन अपने पिता के अभियानों के क्रम में सैनिक छावनी में पैदा हुआ था? तो दोस्तों वह थे अमोघवर्ष राष्ट्रकूट। अमोघवर्ष राष्ट्रकूट जो कि अपने पिता के अभियानों के क्रम में सैनिक छावनी में पैदा हुए थे। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, पृथ्वीराज रासो के लेखक कौन हैं? तो दोस्तों पृथ्वीराज रासो के लेखक हैं चंदबरदाई। ऑप्शन डी हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, सबसे पुराना वेदन कौन सा है? तो दोस्तों सबसे पुराना वेद है ऋग्वेद। ऑप्शन बी हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, आर्य शब्द इंगित करता है। तो दोस्तों आर्य शब्द इंगित करता है श्रेष्ठ वंश को। ऑप्शन डी हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, वह कौन था जिसने गदर पार्टी को स्थापित किया था? तो दोस्तों गदर पार्टी को स्थापित किया गया था लाला हरदयाल के द्वारा। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना ए ओ ह्यूम के द्वारा की गई थी। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारत के स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान सबसे पहले सत्याग्रह किसने किया था? तो दोस्तों भारत के स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान सबसे पहले सत्याग्रह किया था महात्मा गांधी ने। ऑप्शन डी हो जाएगा सही। महात्मा गांधी ने भारत के स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान वर्ष 1917 में चंपारण से सत्याग्रह प्रारंभ किया था। यह गांधी जी का भारत में पहला सफल सत्याग्रह था। अगला प्रश्न देखते हैं, ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों ब्रह्म समाज की स्थापना की थी राजा राममोहन राय ने और इसकी स्थापना 1828 में की गई थी। अगला प्रश्न देखते हैं, लाहौर षड्यंत्र कांड में निम्नलिखित में से किस क्रांतिकारी को फांसी नहीं हुई थी?
तो दोस्तों, वह क्रांतिकारी थे बटुकेश्वर दत्त। बटुकेश्वर दत्त जिसे कि लाहौर षड्यंत्र कांड में फांसी नहीं हुई थी। बटुकेश्वर दत्त को काला पानी की सजा देकर सेलुलर जेल में भेज दिया गया था, जबकि सुखदेव, सरदार भगत सिंह तथा राजगुरु को लाहौर षड्यंत्र कांड में फांसी दी गई थी। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, आज़ाद हिंद फौज दिवस किस तिथि को मनाया गया था? तो दोस्तों, आज़ाद हिंद फौज दिवस 12 नवंबर 1945 को मनाया गया था। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, कौन सी महत्वपूर्ण घटना जलियांवाला बाग नरसंहार के तुरंत पूर्व घटी थी? तो दोस्तों, वह घटना थी रोलेट एक्ट का बनना। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, 1921 का मोपला आंदोलन किस आंदोलन की शाखा थी? तो दोस्तों, 1921 का मोपला आंदोलन खिलाफत आंदोलन की शाखा थी। अगला प्रश्न देखते हैं, महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा था? तो दोस्तों, महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता कहा था सुभाष चंद्र बोस। ऑप्शन डी हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किस आंदोलन में महिलाओं की भागीदारी सर्वाधिक मानी जाती है? तो दोस्तों, वह आंदोलन है नमक सत्याग्रह आंदोलन। नमक सत्याग्रह आंदोलन में महिलाओं की भागीदारी सर्वाधिक मानी जाती है। महात्मा गांधी ने 12 मार्च 1930 को नमक सत्याग्रह की शुरुआत की थी। यहीं से सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत हुई थी। इस आंदोलन में महिलाओं की भागीदारी सर्वाधिक मानी जाती है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित देशों में से किस देश में सर्दियों के मौसम में वर्षा होती है? तो दोस्तों, सर्दियों के मौसम में वर्षा होती है नॉर्वे देश में। अगला प्रश्न देखते हैं, संसार का सर्वाधिक जनसंख्या वाला मरुस्थल कौन सा है? तो दोस्तों, संसार का सर्वाधिक जनसंख्या वाला मरुस्थल है थार।
अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारत की निम्नलिखित नदियों में से कौन सी हिमालय की सभी श्रेणियों को काटती है? तो दोस्तों भारत की सतलज नदी जो कि हिमालय की सभी श्रेणियों को काटती है। अगला प्रश्न देखते हैं, ईटानगर किस राज्य की राजधानी है? तो दोस्तों ईटानगर राजधानी है अरुणाचल प्रदेश की। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत में जनसंख्या घनत्व। तो दोस्तों भारत में जनसंख्या घनत्व जो कि निरंतर बढ़ा है, ऑप्शन ए हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत में सबसे कम वर्षा वाला स्थान कौन सा है? तो दोस्तों भारत में सबसे कम वर्षा वाला स्थान है लेह। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारत के कौन से दो राज्य सबसे बड़े पैमाने पर लौह अयस्क से संपन्न है? तो दोस्तों वह राज्य है कर्नाटक और उड़ीसा। कर्नाटक और उड़ीसा जो कि सबसे बड़े पैमाने पर लौह अयस्क से संपन्न है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, सुंदरबन डेल्टा का निर्माण करने वाली नदियां कौन सी है? तो दोस्तों सुंदरबन डेल्टा का निर्माण करने वाली नदियां हैं गंगा और ब्रह्मपुत्र। अगला प्रश्न देखते हैं, दक्षिण एशिया के निम्न देशों में से क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन सबसे छोटा है? तो दोस्तों दक्षिण एशिया के क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा देश है मालदीव। ऑप्शन ए हो जाएगा सही। दक्षिण एशिया में बांग्लादेश, भूटान, भारत, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान तथा श्रीलंका सम्मिलित हैं। दक्षिण एशियाई देशों की क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा देश है मालदीव। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारत के निम्नलिखित राज्यों में से जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य कौन सा है? इन चारों ऑप्शन में आपको बताना है। तो दोस्तों ऑप्शन के अनुसार हो जाएगा उड़ीसा। उड़ीसा जो कि जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य है इन चारों ऑप्शनों में।
अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा एक भारतीय रिजर्व बैंक का कार्य नहीं है? तो दोस्तों भारतीय रिजर्व बैंक का कार्य नहीं है वह है विदेशी व्यापार का नियमन। विदेशी व्यापार का नियमन जो कि वाणिज्य मंत्रालय के द्वारा किया जाता है, जबकि करेंसी का नियमन, साख का नियमन, देश के विदेशी विनिमय कोषों की रखवाली एवं प्रबंधन, यह तीनों भारतीय रिजर्व बैंक का कार्य हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, हरित क्रांति का मुख्य प्रभाव किस पर पड़ा था? तो दोस्तों हरित क्रांति का मुख्य प्रभाव पड़ा था अनाज पर। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत में पंचवर्षीय योजना बनाने की जिम्मेदारी किसकी थी? तो दोस्तों भारत में पंचवर्षीय योजना बनाने की जिम्मेदारी थी योजना आयोग की। ऑप्शन सी हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं, राष्ट्रीय डेयरी शोध संस्थान कहाँ स्थित है? तो दोस्तों राष्ट्रीय डेयरी शोध संस्थान स्थित है करनाल हरियाणा में। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, किस प्रकार का कर जीएसटी है? तो दोस्तों जीएसटी एक अप्रत्यक्ष कर है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत की श्वेत क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? तो दोस्तों भारत की श्वेत क्रांति का जनक कहा जाता है डॉक्टर वर्गीज कुरियन को। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, लक्षद्वीप की आधिकारिक भाषा क्या है? तो दोस्तों लक्षद्वीप की आधिकारिक भाषा है मलयालम। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत की किस अनुसूची में भाषा का उल्लेख है? तो दोस्तों भारत की आठवीं अनुसूची में भाषा का उल्लेख है। भारत की आठवीं अनुसूची में 22 भाषाओं का उल्लेख है। अगला प्रश्न देखते हैं, अठारह सौ सड़सठ अड़सठ ईस्वी में भारत में प्रति व्यक्ति आय बीस रुपया थी, यह सर्वप्रथम किसने अभिनिश्चित किया था?
तो दोस्तों, यह सर्वप्रथम अभिनिश्चित किया गया था दादा भाई नौरोजी के द्वारा। सर्वप्रथम दादा भाई नौरोजी ने राष्ट्रीय आय का आकलन करते हुए अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में भारत में प्रति व्यक्ति आय बीस रुपये होने का आकलन किया था। अगला प्रश्न देखते हैं, नवरत्न का विचार संबंधित है। तो दोस्तों, नवरत्न का विचार संबंधित है सार्वजनिक क्षेत्र के चयनित उद्यम से। अगला प्रश्न देखते हैं, सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना पद त्याग सकता है पत्र लिखकर। तो दोस्तों, सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना पद त्याग सकता है राष्ट्रपति को पत्र लिखकर। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन पंचायतों की संरचना के बाबत उपबंध करने को अधिकृत है? तो दोस्तों, पंचायतों की संरचना के बाबत उपबंध करने को अधिकृत है राज्य का विधानमंडल। ऑप्शन बी हो जाएगा सही। संविधान के अनुच्छेद 243 गो एक के तहत राज्य का विधानमंडल पंचायतों की संरचना के बाबत उपबंध करने को अधिकृत है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारत का संविधान पूर्ण रूप से तैयार हुआ था। तो दोस्तों, भारत का संविधान पूर्ण रूप से तैयार हुआ था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को और लागू हुआ था 26 जनवरी 1950 को। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किसकी संस्तुति पर भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य शामिल किया गया था? तो दोस्तों, मूल कर्तव्य को शामिल किया गया था स्वर्ण सिंह समिति की रिपोर्ट पर। ऑप्शन सी हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत के संविधान के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा देश के शासन के लिए आधारभूत है? तो दोस्तों, भारत के संविधान के अनुसार देश के शासन के लिए आधारभूत है राज्य के नीति निदेशक तत्व। ऑप्शन सी हो जाएगा सही। संविधान के अनुच्छेद सैंतीस के द्वारा राज्य के नीति निदेशक तत्व देश के शासन में मूलभूत हैं और विधि बनाने में इन तत्वों को लागू करना राज्य का कर्तव्य होगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है, इसका तात्पर्य क्या है? तो दोस्तों, भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है, इसका तात्पर्य है उसका कोई राज्य स्तर पर धर्म नहीं है। ऑप्शन बी हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, बजट पहले किसके द्वारा पारित किया जाता है? तो दोस्तों, बजट पहले लोकसभा में पारित किया जाता है। ऑप्शन ए हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं, खंड स्तर पर पंचायत समिति एक डैश है। तो दोस्तों, खंड स्तर पर पंचायत समिति है प्रशासनिक प्राधिकरण। ऑप्शन ए हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित कार्यों में से कौन सा कार्य स्थानीय शासन से संबंधित नहीं है? तो दोस्तों, वह कार्य है लोक व्यवस्था का अनुरक्षण। लोक व्यवस्था का अनुरक्षण जो कि स्थानीय स्वशासन से संबंधित नहीं है, जबकि जन स्वास्थ्य, स्वच्छता का प्रबंधन, जन उपयोगी सेवाएं, यह तीनों स्थानीय स्वशासन से संबंधित है। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रजातंत्र की जड़ें किसके द्वारा नष्ट की जा सकती है? तो दोस्तों, प्रजातंत्र की जड़ें साम्यवाद के द्वारा नष्ट की जा सकती है। अगला प्रश्न देखते हैं, अंतरिक्ष यान जो चक्कर लगा रहा है, एक सेब छोड़ा जाता है तो वह अंतरिक्ष यान जो चक्कर लगा रहा है, एक सेब छोड़ा जाता है तो वह अंतरिक्ष यान के साथ साथ उसी गति से गतिवान होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, तेल जल के तल पर फैल जाता है क्योंकि? तेल जल के तल पर फैल जाता है क्योंकि तेल का तल तनाव पानी से कम है। ऑप्शन डी हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं, एक बायोगैस संयंत्र में निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया होती है? तो दोस्तों, एक बायोगैस संयंत्र में किण्वन प्रक्रिया होती है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, प्रतिजन वह पदार्थ है जो तो दोस्तों, प्रतिजन वह पदार्थ है जो प्रतिपिंड के निर्माण को उद्दीपित करता है। अगला प्रश्न देखते हैं, दूध का दही में परिवर्तन किसके द्वारा होता है? तो दोस्तों, दूध का दही में परिवर्तन बैक्टीरिया द्वारा होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, मनुष्य की आंख में किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है। तो दोस्तों, मनुष्य की आंख में किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है दृष्टिपटल में, यानी कि रेटिना में। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से कौन सा जलजनित रोग है? तो दोस्तों, जलजनित रोग हो जाएगा हैजा। अगला प्रश्न देखते हैं, पेनिसिलिन के आविष्कारक कौन थे? तो दोस्तों, पेनिसिलिन के आविष्कारक थे अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। अगला प्रश्न देखते हैं, विकास का मुख्य कारक क्या है? तो दोस्तों, विकास का मुख्य कारक है प्राकृतिक वरण। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, पीएच एक मूल्यांक दर्शाता है। तो दोस्तों, पीएच एक मूल्यांक दर्शाता है किसी घोल में अम्लीय या क्षारीय होने का मूल्यांक। दोस्तों, आगे 20 क्वेश्चन मैथ और रीजनिंग के दिए गए हैं, जिनको भी बनाना हो तो वो वीडियो पॉज करके बना सकते हैं या टेलीग्राम डाउनलोड करके भी बना सकते हैं। मैथ और रीजनिंग का सॉल्यूशन भी टेलीग्राम पर भेज दिया जाएगा, जिससे आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। चलिए देखते हैं, इकसठ का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। बासठ का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। तिरसठ का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। चौंसठ का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। पैंसठ का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। छियासठ का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। सड़सठ का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अड़सठ का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी।
उनहत्तर का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। सत्तर का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। इकहत्तर का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। बहत्तर का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। तिहत्तर का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। चौहत्तर का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। पचहत्तर का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। छिहत्तर का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। सतहत्तर का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अठहत्तर का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। उनासी का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अस्सी का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। चलिए देखते हैं आगे। आयरलैंड की राजधानी कहाँ है? तो दोस्तों आयरलैंड की राजधानी है डबलिन, जबकि मुद्रा है यूरो। अगला प्रश्न देखते हैं, वह स्थान जहां केंद्रीय सूक्ष्म भूमि खेती अनुसंधान संस्थान विद्यमान है। तो दोस्तों केंद्रीय सूक्ष्म भूमि खेती अनुसंधान संस्थान स्थित है हैदराबाद में। अगला प्रश्न देखते हैं, राज्यसभा का सर्वप्रथम गठन किस वर्ष में हुआ था? तो दोस्तों राज्यसभा का सर्वप्रथम गठन तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन को हुआ था। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों, प्रवासी भारतीय दिवस 9 जनवरी को मनाया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, ताजमहल के पीले होने के लिए निम्न में से कौन जिम्मेदार है? तो दोस्तों, ताजमहल के पीले होने के लिए सल्फर डाइऑक्साइड जिम्मेदार है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, story of my experiment with truth के लेखक कौन है? तो दोस्तों, story of my experiment with truth के लेखक हैं महात्मा गांधी। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से किसे मरणोपरांत भारत रत्न प्रदान नहीं किया गया था? तो दोस्तों, वह व्यक्ति थे doctor D K Karve. Doctor D K Karve, जिसे कि मरणोपरांत भारत रत्न प्रदान नहीं किया गया था। डॉक्टर डी के कर्वे को उनके जीवित रहते ही वर्ष उन्नीस सौ अंठावन में भारत रत्न पुरस्कार प्रदान किया गया था। अगला प्रश्न देखते हैं, शतरंज बोर्ड में कितने वर्ग होते हैं? तो दोस्तों, शतरंज बोर्ड में चौंसठ वर्ग होते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, संयुक्त राष्ट्र बाल कोष यानी कि यूनिसेफ का मुख्यालय कहाँ है? तो दोस्तों, यूनिसेफ का मुख्यालय है न्यूयॉर्क और इसकी स्थापना वर्ष 1946 में की गई थी। अगला प्रश्न देखते हैं, पुष्कर झील कहाँ स्थित है? तो दोस्तों, पुष्कर झील अजमेर में स्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं, पेरू की राजधानी कहाँ है? तो दोस्तों, पेरू की राजधानी है लीमा और पेरू की मुद्रा है नियोसोल। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारत के निम्नलिखित राज्यों के समूह में से कौन सा समूह पाकिस्तान से सीमा बनाता है? तो दोस्तों, पाकिस्तान से सीमा बनाने वाले राज्य हैं पंजाब, जम्मू कश्मीर, राजस्थान तथा गुजरात। अगला प्रश्न देखते हैं, कौन सा राज्य उत्तर पूर्वी राज्यों की सात बहनों का भाग नहीं है? तो दोस्तों, वह राज्य है पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल जो कि उत्तर पूर्वी राज्यों की सात बहनों का भाग नहीं है। उत्तर पूर्वी राज्यों में सात बहनों के नाम हैं अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड तथा त्रिपुरा। अगला प्रश्न देखते हैं, विश्व साक्षरता दिवस किस तारीख को मनाया जाता है?
तो दोस्तों, विश्व साक्षरता दिवस 8 सितंबर को मनाया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, पद्मावत नामक साहित्य कृति के रचनाकार के नाम को चुनना है। तो दोस्तों, पद्मावत जो कि मलिक मोहम्मद जायसी के द्वारा लिखा गया था। अगला प्रश्न देखते हैं, किस अभिनेत्री या अभिनेता को पहला दादा साहेब फाल्के पुरस्कार मिला था? तो दोस्तों, वह अभिनेत्री थी देविका रानी। भारतीय हिंदी फिल्मों की प्रसिद्ध अभिनेत्री देविका रानी चौधरी को वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में पहले दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। अगला प्रश्न देखते हैं, मर्सिडीज कप किस खेल से संबंधित है? तो दोस्तों, मर्सिडीज कप संबंधित है लॉन टेनिस से। अगला प्रश्न देखते हैं, विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो दोस्तों, विश्व बैंक का मुख्यालय स्थित है वाशिंगटन डीसी में और इसकी स्थापना 1945 में की गई थी। अगला प्रश्न देखते हैं, हरि प्रसाद चौरसिया एक प्रसिद्ध तो दोस्तों हरि प्रसाद चौरसिया एक प्रसिद्ध बांसुरी वादक हैं। अगला और अंतिम प्रश्न देखते हैं दोस्तों, ऊर्जा का अप्रदूषकीय स्रोत कौन सा है? तो दोस्तों, ऊर्जा का अप्रदूषकीय स्रोत है सौर ऊर्जा। Thank you.